सोशल मीडिया पर अपनी राय तो रख सकते हैं लेकिन जब कोई सेलिब्रिटी या क्रिकेटर कुछ भी देश के चुने हुए पीएम के लिए लिखता है तो स्वाभाविक है कि लोगों का गुसा भी दिखेगा गुसा दिखना तो जायज है क्योंकि जिस घटना के लिए देश के पीएम जिनमेदार नहों उसके लिए भी उसे टैक कर उससे सफाई और कारवाई की बात की जाए टीम इंडिया के स्टार स्निपर हरबजन सिंग एक बार सोशल मीडिया में आलोशना के शिकार हो रहे हैं दरसल उन्होंने एक तस्वीर प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी को ट्विटर पर टैक की है जिसमें एक पुलिस वाला एक महिला जिसके हाथ में बच्चा है उसे डंडे से पीट रहा है हरबजन सिंग ने मोदी को वो तस्वीर टैक करते वे लिखा इस तरह का बरताव किसी को भी नहीं जेलना चाहिए पुलिस बचाफ करने के लिए है ना कि अपने लोगों को पीटने के लिए भजजी ने ये तस्वीर जैसे ही मोदी को टैक की उन्हें लगाता लोगों की आलोशनाओं का शिकार होना पड़ रहा है और ट्विटर पर लगातार लोग भजजी पर अपना गुस्सा उतार रहे हैं हलाकि हरवजन सेंग अपनी बात पर अड़े हुए हैं और लोगों के आलोशना का डट के जवाब दे रहे हैं लेके जो भी किसी भी घटना के लिए देश के पीम नरेंद्र मोदी को सीधे सीधे कटगरे में खड़ा करना कहा का न्याय है ये सवाल भी बड़ा है